Namaskar Doston, राजस्थान विधानसभा में भाजपा की हालत का नमूना खुद भाजपा के उम्मीदवार दिखा रहे हैं। इनको देखिए, ये राजस्थान bjp के प्रत्याशी Baba Balaknath हैं। राजस्थान के Alwar में तिजारा विधानसभा सीट से भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार हैं ये। चुनाव से पहले ही इनके आंसू निकलने लगे हैं, चुनाव से पहले ही ये रोने लगे हैं। अपने ही लोगों से रो रो के कह रहे हैं कि अगर आप मदद नहीं करेंगे तो कौन मदद करेगा। Baba Balaknath ने राजस्थान चुनाव की तुलना भारत पाकिस्तान मैच से कर दी है। कह रहे हैं कि ऐसी भी क्या लड़ाई हो गई जो आप अपने धर्म और भगवा का समर्थन नहीं कर रहे हैं। आपका समर्थन नहीं मिलेगा और अगर मैं तब जीत भी जाऊंगा तो भी मेरी हार ही होगी। सुनिए
आप लोग मेरे साथ हो, कोई बात नहीं, मैं जीत भी जाऊं तो मैं हार गया।
दोस्तों, आप सोच रहे होंगे कि राजस्थान में हिंदुत्व का झंडा फहराने वाले ये Baba Balaknath, इनको चुनाव से पहले ऐसा क्या हो गया जो बोलते बोलते अचानक रोने लग गए? क्या Baba Balaknath जैसे मजबूत आदमी और मजबूत प्रत्याशी भी अपने ही लोगों के बीच में रोने लगेंगे तो भाजपा के बाकी नेताओं का क्या होगा? इन्हें राजस्थान के योगी के नाम से जाना जाता है। हिंदुत्ववादी संत और नेता होने के कारण इन्हें सीएम योगी का दूसरा रूप माना जाता है। और आज भरी सभा के सामने वो सीएम योगी की तरह ही फूट फूट कर रोने लग गए। जैसे योगी आदित्यनाथ संसद में रोने लगे थे, वैसे ही आज Baba Balaknath अपने ही लोगों के सामने आखिर क्यों रोने लग गए? दरअसल दोस्तों, इसके पीछे एक बहुत बड़ी वजह यह है कि मतदान में अब सिर्फ गिनती के दिन बचे हुए हैं और Baba Balaknath को अपने ही समाज का समर्थन नहीं मिल रहा है। जिस हिंदुत्व का झंडा लेकर जिन लोगों के साथ ये घूम रहे थे, अब उन्हीं के सामने रो रो कर समर्थन मांगने को मजबूर हो गए। इसीलिए एक पंचायत के दौरान अपने ही समाज का समर्थन नहीं मिलने पर वो भावुक हो। उनकी सभा में गिनती के लोग पहुंचे, जिसे देखकर उनकी आंखों से आंसू निकलने लगे। इसके बाद उन्होंने अपना रुमाल निकालकर आंसुओं को पोंछा। राजस्थान में हिंदुत्व का झंडा बुलंद करने वाले बालकनाथ ने कहा, इस बार ये भारत पाकिस्तान मैच की तरह है। ये लड़ाई सिर्फ जीत के लिए नहीं है, ये वोटिंग परसेंटेज की भी लड़ाई है। वे कबीले एकजुट हो गए हैं और हमें वोटिंग परसेंटेज से उनके प्लान को विफल करना है ताकि वो भविष्य में कभी एकजुट होने और सनातन धर्म को हराने की साजिश न करें। इसके अलावा पीटीआई को दिए अपने एक इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि अगर अल्पसंख्यक मतदाताओं का मतदान प्रतिशत अधिक रहता है तो हिंदू मतदाताओं का भी अधिक होना चाहिए। दोस्तों, Baba Balaknath को अपने विधानसभा में ही जितने समर्थकों की उम्मीद थी उतना भी उनको मिलता हुआ नहीं दिखाई दे रहा है। यही वजह है कि बाबा को हार का डर सताने लगा है। मारे डर के उनके आंसू तक छलक आए हैं। दोस्तों, धर्म का धंधा सबसे आसान होता है राजनीति में, बस उसी की कोशिश ये कर रहे हैं। विकास किया होता तो विकास के नाम पर वोट मांगते, लेकिन सहारा धर्म का लिया है हमेशा, इसीलिए अभी भी उसी के नाम पर हाथ फैला रहे हैं। अब उनके आंसू मतदाताओं को कितना इमोशनल कर पाएंगे ये तो 25 नवंबर को मतदान के बाद 3 दिसंबर को मतगणना से ही साफ हो पाएगा। चुनाव से जुड़ी हर अपडेट के लिए आप ulta chasma uc को सब्सक्राइब कर लीजिए। नमस्कार।